नमस्कार किसान भाइयों, आज के दिनों में फसलों में कीट लगना या कीटों का आक्रमण किसान भाइयों के लिए सबसे बड़ी सर की दर्द बन चुकी है। इसीलिए किसान भाई फसलों में कीटों के आक्रमण से बचने के लिए बाज़ार से तरह तरह की महंगी महंगी कीटनाशक खरीद के अपने फसलों में प्रयोग करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी किसान भाइयों को सही उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है और कीटों से छुटकारा तो दूर की बात है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी कीटनाशक के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही सस्ता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट फसलों में लाके देता है, कीटों से अच्छे से बचाता है। इस कीटनाशक का नाम है DANITOL। ये Sumitomo company जो कि जापान की कंपनी है, इस कंपनी का एक प्रोडक्ट है। किसान भाइयों, इस कीटनाशक की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। बताऊँगा कि DANITOL का कब प्रयोग करना चाहिए, किन किन फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, ये कौन सी कीटों से आपको नियंत्रण देता है, इसकी प्राइस क्या है, इसकी डोज क्या है, किसके साथ इसका कॉम्बिनेशन करें। बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा दे, ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, DANITOL में जो टेक्निकल आता है ये fenpropathrin 10% EC formulation में आपको देखने को मिलेगा। ये एक प्रकार की ब्रॉड स्पेक्ट्रम ग्रुप की कीटनाशक है, मतलब ये एक साथ बहुत सारे कीटों पे कंट्रोल आपको लाके दे सकता है। मतलब कि एक साथ अगर आपके फसलों में 2-3 रकम के कीट लगे हुए हैं, जो मैं कीट आगे आपको बताऊंगा, उन सभी कीटों पे ये आपको एक बार में ही कंट्रोल दे सकता है। किसान भाई, इसकी मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो ये कीटों की नर्वस सिस्टम को अटैक कर उसे डैमेज कर देता है। मतलब जिस भी फसल में आप इसका प्रयोग करेंगे उस फसल के पत्ते को या फसल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे कीट, तो कीटों की नर्वस सिस्टम में ये दवाई जाके उसको डैमेज कर देती है और कीटों को मार गिराती है। अब बात करते हैं किन फसलों पे आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, जितनी भी प्रकार के फसलें, सब्जियां या बागबानी पौधे होते हैं, सभी में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए बैगन हो गया, मिर्च हो गया, टमाटर हो गया, कपास हो गया, धान हो गया, मक्का हो गया, सभी फसलों में, सभी सब्जियों में आप इसका प्रयोग बेझिझक कर सकते हो। अगर बात करें ये कौन सी कीटों से आपको नियंत्रण देगा, तो इनमें मुख्य तौर पे leaf hopper, pink bollworm, American bollworm, aphid, thrips, उसके बाद गुलाबी सुंडी। गुलाबी सुंडी में तो किसान भाइयों इसका असर मतलब मानिए कि सबसे ज़्यादा है। अगर आपके फसलों में गुलाबी सुंडी लगता है तो आप इसका प्रयोग ज़रूर एक बार करके देख सकते हैं। काफ़ी सस्ता है और काफ़ी इफेक्टिव है। तो आप मेरी मानिए तो गुलाबी सुंडी है तो एक बार ज़रूर इसका प्रयोग करके देखिएगा। और किसान भाई, एक चीज़ याद रहे कि जब भी आप इसका स्प्रे करेंगे तो शाम के 3 बजे के बाद ही स्प्रे करें, इससे आपको ज़्यादा अच्छा बेहतर रिजल्ट मिल पाएगा। और अगर आप इसका इस्तेमाल प्रयोग कीट लगने से पहले करते हैं, मतलब प्रिवेंटिव में करते हैं, तो आपको इसका 80% से 90% तक रिजल्ट अच्छा देखने को मिलेगा। और अगर कीट लगने के बाद करते हैं तो 70 से 75% आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, अगर इसकी डोज की बात करें तो आप इसे 1 लीटर पानी में 2 से 2.5 ml इसकी डोज रख सकते हैं। गुलाबी सुंडी के लिए जब आप इसका प्रयोग करेंगे तो तब आप इसका डोज थोड़ा बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और किसान भाई, इसकी जो कॉम्बिनेशन है वो किसी भी तरह के आप फंगिसाइड, किसी भी तरह के कीटनाशक, किसी भी तरह के टॉनिक के साथ मिला के इसको स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रहे कि जब आप इसका स्प्रे करेंगे तो किसी एक के साथ ही इसको मिलाकर स्प्रे करें। मतलब मान लीजिए कि किसी टॉनिक के साथ आप डालेंगे तो सिर्फ टॉनिक ही डालें, तीनों को एक साथ ना मिलाएं। मतलब टॉनिक, फंगिसाइड और कीटनाशक सभी को एक साथ मिला के ना करें, इससे आपको उल्टा रिएक्शन भी हो सकता है, रिजल्ट ना के बराबर मिल सकता है। तो किसी एक के साथ ही आप इसका प्रयोग करें। किसान भाई, अगर इसकी कीमत की बात करें तो देखिए, हर जगह पे कीमत इसकी ऊपर नीचे हो सकता है। मैं हमारे एरिया में जो इसकी कीमत है एक बता देता हूँ, आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, आपके एरिया में उससे 50 रुपये ज़्यादा या कम हो सकता है। तो हमारे इधर जो इसकी कीमत है DANITOL की, ये लगभग 1 लीटर 700 रुपये तक में मिल जाता है। अगर DANITOL की रेन फास्टनेस की बात करें तो आप इसके साथ अगर कोई भी तरह की शैम्पू या चिपको डाल के स्प्रे करते हैं तो अगर स्प्रे के 4 से 5 घंटे बाद अगर बारिश आती है तो आपको 80 से 90% रिजल्ट देखने को मिल सकता है। मतलब आप मानिए कि इसकी रेन फास्टनेस 5 घंटे हैं। उम्मीद है ये सारी जानकारी आपको अच्छा लगा होगा किसान भाइयों। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लें, ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।